राधे राधे, ks3 Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम हमारी मैया के लिए एक बहुत ही खूबसूरत Designer Bnarsi Heavy Work Saree बनाएंगे। इस साड़ी को आप मैया को अलग-अलग स्टाइल से पहना सकते हैं। ये हमारे नवरात्रि कलेक्शन का सिक्स ड्रेस है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी और आप भी अपनी मैया को खूबसूरत सी ये साड़ी बनाकर जरूर पहनाएं।
आज हम हमारी मैया के लिए एक साड़ी बना रहे हैं, डिज़ाइनर साड़ी बनाएंगे हम। उसके लिए हमने ये अलग-अलग कलर्स के बनारसी कपड़े लिए हैं। ठीक है, ये बनारसी फैब्रिक है। ये जो हमने ऊपर जो पल्ला आता है उसके लिए हमने लाइट फैब्रिक लिया है और नीचे के लिए हमने थोड़े थिक फैब्रिक लिए हैं। ठीक है, तो जितनी हमारी मैया के लहंगे की लंबाई होगी उससे एक इंच एक्स्ट्रा, उसमें प्लस एक इंच आप जोड़ दीजिएगा, उतनी तो हमें लंबाई लेनी है। ठीक है, और जितना लहंगे का घेर है उतना तो हमें बीच का पोर्शन लेना है। ठीक है, और जितना हमने बीच का पोर्शन लिया है इसके आधे से कम, थोड़ा कम, उसके इसको आधा कर लीजिए, इससे थोड़ा कम हमको ये एक पीस लेना है जो इधर लगेगा, और इस पीस के भी, इस पीस का जो आधा, इसके पीस का आधा कर लीजिए, इतना हम लेंगे, ये इधर लगेगा। ठीक है, इस तरह से ये जो हमने बीच का लिया है इसका आधे से कम तो ये पीस है और इसका आधा ये पीस है। ठीक है, ये इधर लगेगा, ये बीच में लगेगा, ये इधर लगेगा। ठीक है, और ये है पल्ला जो आएगा आगे। ठीक है, तो ये इसके बाद यहाँ पर लगेगा। इसकी लंबाई हमने, चौड़ाई तो उतनी ही ली है जितनी पूरी साड़ी की चौड़ाई तो एक ही बराबर होगी, जितनी हमारी मैया के लहंगे की लंबाई है उससे एक इंच एक्स्ट्रा, क्योंकि हम इधर उधर से मोड़ेंगे। और दुपट्टे की जो लंबाई होती है लहंगे की, उसके जितना लंबा हमने, उससे आ, एक इंच एक्स्ट्रा हमने ये लंबाई में ये मैया का पल्ला लिया है। ठीक है, इसको अब हम इस तरह से सिल देंगे, इन्हें इसे इस पर रखेंगे इस तरह से, यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ठीक है, और इसे इस पर रखेंगे। ये देखिए जो ऊपर को पान से जो शेप आ रही है ये ऊपर को है, तो हमें फैब्रिक रखने हैं, ये ऊपर को ही ध्यान से रखने हैं हमें। इस तरह से ये इस पर सिल देंगे। ठीक है, ये इस पर इस तरह से सिल देंगे, फिर ये खुलकर इस तरह से आएगा और ये इधर खुलकर इस तरह से आएगा। ठीक है, और ये जो ये हमने पर्पल पीस लिया है इसमें हम ये पल्ला जोड़ेंगे, ये इसको भी हम इस तरह से इस पर सिल देंगे। इन यहाँ पर सिलाई लगाकर हम पूरे में इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। और सिलाई लगाने के बाद जब ये आपस में जुड़ जाएंगे उसके बाद हम इनके ये किनारे पूरी जो ये लंबी एक साड़ी बन जाएगी इसके किनारे हम इस तरह से एक बार और दो बार डबल करके हम मोड़ देंगे पूरी साड़ी के, ठीक है। अभी देखिए ये हमने इस तरह से यहाँ पर सिलाई कर ली है। एक बार नीचे से चलाई, फिर इसे पक्का करने के लिए ऊपर से हमने सिलाई चला दी, ठीक है। ये ये पीस यहाँ पर जोड़ दिया और ये पल्ले का यहाँ पर जोड़ दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक पहले ये जो हमारे जॉइंट हैं जितने भी यहाँ पर, ये देखिए पहले तो हमने ये किनारे भी ऊपर और नीचे यहाँ पर सिल लिए हैं, लेकिन हमने जो शुरुआत का पोर्शन है, ठीक है, इसे हम इसे हमने मशीन से नहीं सिलाया। यहाँ पर हम हल्की तुरपाई कर देंगे इस तरह से फोल्ड करके हेमिंग करना है हमें यहाँ पर, ठीक है। हाथ से कर देंगे क्योंकि ये हमारा ऊपर आएगा, इस प्लीट्स पर इस तरह से आएगा, ठीक है। और हम नहीं चाह रहे कि यहाँ पर अलग से ये आए जिससे पता चले कि ये पीछे को नहीं जा रही है, क्योंकि हमारे दुर्गे मैया सिंह पर बैठी होती हैं, तो ये पीछे से तो हम लेके नहीं आ सकते, हमें आगे से लेके रखना जाना पड़ेगा इस तरह से, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर कोई लेस या फिर कुछ लगाते हैं तो फिर वो अलग से नजर आएगा कि यहाँ से कटा हुआ है, इसलिए हम यहाँ पर हेमिंग कर देंगे और यहाँ पर फिर कुछ नजर नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पर हम ना ही कोई लेस लगाएंगे। और जितने भी हमारे ये जॉइंट हैं जो हमने आपस में ये अटैच किए हैं दोनों फैब्रिक, टू कलर्स के फैब्रिक, यहाँ पर हम ये इस तरह की एक लेस लेकर लगा देंगे, ठीक है। हमारे गोल्डन डिजाइन है बनारसी कपड़े में, तो हमें गोल्डन ही लेस इस तरह से सीधी सीधी इस पर लगा देंगे। इसी तरह से हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। इसी तरह से हम यहाँ पर लगा देंगे। इसके जो जितने भी हमने ये जॉइंट किए हैं आपस में फैब्रिक, यहाँ पर हम सीधी सीधी ये लेस लगा देंगे और यहाँ पर हेमिंग कर लेंगे। अभी देखिए हमने ये साइड में यहाँ पर हेमिंग कर ली है और ये देखिए ऊपर हमने लेस लगा दी, तो अभी अलग नहीं लग रहा है, एक ही पीस में। देखिए इस तरह से ये ठीक है। अब हम इस पर सबसे पहले नीचे जो हमें लेस लगानी है, लेस लगाएंगे। हम रेड कलर का ये बना रहे हैं पल्ला, तो ठीक, तो हम रेड कलर के नीचे लेस लगाएंगे, लेकिन ये लेस सिर्फ हम साड़ी के पल्ले को छोड़कर नीचे नीचे के पोर्शन पर पूरी पर लगा लेंगे, इस कॉर्नर से, यहाँ से इस तरह से। और ये जो पर्पल हमने पीस जोड़ा था, ये जो पल्ले से पहले है, ठीक है, यहाँ तक हम इसको लगा देंगे। ठीक है, यहाँ लगाने के बाद हम इसको यहाँ पर कट कर देंगे, इस तरह से ही आ जाएगा। इसके बाद हम जो पल्ला है हमारी मैया का, उस पर हम ये हमने ब्लू कलर की लेस ली है, ये हम पतली लेस लेंगे। नॉर्मली जो साड़ी होती हैं लेडीज की, उनमें पल्ले पर बहुत चौड़ी चौड़ी लग रही होती है साड़ी से भी ज्यादा, लेकिन ये मैया की साड़ी बन रही है और उनके कंधे पर आके ये इस तरह से जब ये फोल्ड होगा तो हमें यहाँ पर पतली लेस चाहिए होगी जिससे उनके कंधे पर आ जाए ये, ठीक है, क्योंकि मैया के कंधे पर इधर उधर हाथ होते हैं और हाथ की वजह से ये लटक तो सकता नहीं है, इसलिए ये इस तरह से आएगा। तो हमें यहाँ पर पतली लेस लगानी है, तो हम ये ब्लू कलर की लेस किनारे किनारे पर यहाँ पर पल्ले पर दोनों साइड लगा देंगे। ठीक है, ये देखिए, ये हमने इस तरह से यहाँ पर लेस लगा ली है नीचे नीचे। ठीक है, और यहाँ पर हमने पल्ले पर ब्लू लेस लगा ली है। ठीक है, और ये जो ऊपर ये जो पर्पल वाला पार्ट है बीच का, इसमें हमने हाफ पार्ट पर ये जो पल्ले की लेस है इसी को यहाँ पर लगा लिया है और पल्ले पर आगे हमने ये पर्पल लेस लगा ली है इससे मैचिंग। ठीक है, और ये हमने इससे मैचिंग लगाया है। अब हम यहाँ पर अपनी मैया की साड़ी में यहाँ पर प्लीट्स डालेंगे। प्लीट्स हम इस पोर्शन से यहाँ पर स्टार्ट करेंगे इस तरह से। ठीक है, ये, ये जो लेस है इससे इधर हम इस तरह से इसे रखेंगे। ठीक है, अब इस पर हम यहाँ पर ऐसे हमें प्लीट्स डालनी है। ये हम सारी एक ही जगह पर इसे इस तरह से सेट कर दीजिए हाथ से। अब ये अभी हमारी लास्ट वाली जो हम डालेंगे ये इस तरह से इसके ऊपर इस तरह से इसे कवर कर लेगी, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। ये लेस यहाँ पर दिखनी चाहिए, ये लेस यहाँ पर दिखनी चाहिए और ये जो है ये इस तरह से आ जाएगा। इसको हम सिलकर इसे हाथ से इस तरह से नीचे सेट कर देंगे यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। ये हमें ध्यान रखना है कि हमें एक के ऊपर एक ये प्लीट्स डाल देनी है और फिर ये जो दोनों लेस हैं हमारी ये ऐसे इस तरह से बिल्कुल अटैच हो जानी चाहिए। इस पर हम सिलाई चला लेंगे। आप मशीन से, हाथ से जिससे करना चाहें उससे यहाँ पर इसे पहले प्लीट्स को पक्का कर दीजिए। ये इस तरह से देखिए, ये हमने यहाँ पर ये प्लीट्स सिल दी हैं सारी आपस में। अब हम इसको एक बार ऐसे प्लीट्स को नीचे तक यहाँ पर सेट कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से एक बार इसे हाथ से सेट कर लेंगे। एक बार ये जो गोटा है, लेस लग रही है नीचे, इसमें यहाँ पर इस तरह से शेप आ जाए। ये देखिए इस तरह से ये आ गया हमारा, ठीक है। ये अब फैल के एक अच्छी शेप में आ गई, ठीक है। अब हम इसको, अगर आप चाहें आपकी मैया के हिसाब से ये ज़्यादा फैल रहा हो तो आप चाहें तो यहाँ पर जैसे साड़ी में हम यहाँ पर सेफ्टी पिन लगाते हैं प्लीट्स में, ऐसे ही यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर आप यहाँ पर स्टिचेस टाँके लगा सकते हैं, ठीक है। जिससे यहाँ पर आप रोकना चाहें तो यहाँ पर रोक दीजिए, इस तरह से रखना चाहें तो इस तरह से रख सकते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने यहाँ पर लेस लगाई थी इसी लेस को अब हम यहाँ पर ऊपर ऊपर यहाँ पर कमर पर बांधने के लिए इतनी स्टेप छोड़कर यहाँ पर इस तरह से इसे ऊपर से सिल देंगे ऐसे, इस तरह से हमें ऊपर ऊपर से इसको सिल देंगे। जहाँ तक हमने ये ब्लू कलर की लेस लगाई थी यहाँ तक, ठीक है। इसे सिलने के बाद यहाँ पर भी हम बांधने के लिए स्टेप छोड़ देंगे।
आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी बताने के लिए हमें कमेंट करें और कोई क्वेश्चन है वो भी आप हमें कमेंट्स के द्वारा हमसे पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मैया कान्हा जी की और भी प्यारी प्यारी ड्रेसेज एक्सेसरीज बनाने के लिए हमारे चैनल ks3 radhe krishna shringar को सब्सक्राइब करें। राधे राधे।